Hi friends, welcome back to ROSMMI ODISHA. Friends, आज हम बनाएंगे काकेरा। ये उड़ीसा का ट्रेडिशनल रेसिपी है, तो इससे बनाने के लिए हमें ज़्यादा कुछ सामान की ज़रूरत नहीं है। तो आज हम बनाएंगे क्रिस्पी काकेरा। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी हमारा रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैं इसमें एक कटोरी पानी डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, पानी थोड़ा सा गर्म होने के बाद हम इसमें चीनी डालेंगे। आपको जितना मीठा पसंद है आप उस हिसाब से ही चीनी डालिएगा। और इसमें अभी हम थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे, वन पिंच, और थोड़ा सा फिनल सीड्स डालेंगे इसमें। और मैं इसमें एक इलायची कूट के डाल रही हूँ। तो मैं जितना पानी ले रही हूँ उस हिसाब से मैं इसमें सूजी डालूँगी। तो आपको अगर क्रिस्पी बनाना है तो जितना पानी लेना है उस हिसाब से ही सूजी डालना। अगर आपको सॉफ्ट वाला बनाना है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालना है इसमें। तो मैं इसमें कम पानी डाल रही हूँ क्योंकि मुझे क्रिस्पी बनाना है। तो इसको अभी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी हम गैस को बंद कर लेते हैं और इसको ढक के रख लेते हैं दस से पंद्रह मिनट के लिए। देखिए फ्रेंड्स, ये अभी दस से पंद्रह मिनट हो चुका है। तो अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल देते हैं और अपने हाथ में थोड़ा सा पानी लगा के इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। इसको अच्छे से मैश करने के बाद ही हम इसका डो लेके इसको आप जैसे भी शेप देना चाहो दे सकते हो। मैं गोल साइज़ का बना रही हूँ, तो इसके अंदर आप जो भी स्टफिंग चाहे डाल सकते हो, लेकिन मैं इसमें ये गुड़ डाल रही हूँ। ये जैगरी का पाउडर है, गुड़ का पाउडर है, तो मैं इसको डाल रही हूँ इसमें। तो अभी हम इसको अच्छे से फिलिंग करके इसका ऐसे ही राउंड शेप दे के इसको चारों तरफ से ही ऐसे ही दबाएंगे। ये देखिए, इस टाइप का ही बनाएंगे हम। और अभी हम इसको फ्राई करेंगे। मीडियम से थोड़ा कम रख के ही हम इसको फ्राई करेंगे। इसको बीच-बीच में ही ऐसे ही पलटते रहना होगा, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। और ये ऊपर से गोल्डन और क्रिस्पी होने के बाद ही हम इसको निकालेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो अभी हम इसको निकाल देते हैं। ये देखिए, ये ऊपर से कितना क्रिस्पी है।